नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं हमारा चैनल पोल्ट्री गुरुजी और आज मैं आपसे बात करूंगा कि देसी मुर्गे को दाना कैसे खिलाया जाता है। अगर आप इसका छोटा चूज़ा अपने यहाँ पर मंगाते हो, डे ओल्ड चिक्स मंगाते हो, तो उसको पहले दिन आपको शुरू में गुड़ का पानी देना रहता है। लगभग तीन से चार घंटे आपको केवल गुड़ जो रहता है वो पानी में मिला लेना है और उस घोल को चिक्स को पिलाना है। और ये घोल इसीलिए दिया जाता है क्योंकि चूज़ा आपके फार्म पर बहुत दूर से आता है तो उसके ऊपर स्ट्रेस आ जाता है सफ़र के दौरान, तो उस स्ट्रेस को कम करने के लिए गुड़ का पानी दिया जाता है। तो ये आप शुरू के चार घंटे ज़रूर दीजिए और उसके चार घंटे के बाद आप अपने चिक्स को दाना दे सकते हो। और दाने में मैं आपको बताना चाहूँगा कि शुरू में जैसे आप सौ चूज़े पाल रहे हो तो आप एक बैग प्री स्टार्टर फीड का मार्केट से ख़रीद लेना है आपको, जो कि ब्रॉयलर मुर्गे को दिया जाता है, वही फीड आप इनको भी दीजिए, क्योंकि वो फीड काफ़ी बारीक होता है और छोटे चिक्स को वो बढ़िया तरह से ग्रोथ प्रोवाइड कराता है। और ये केवल एक ही बैग आपको ख़रीदना है सौ चूज़ों के लिए और लगभग दस दिन तक आपको वही चलाना है, दस से बारह दिन आपका वो चलेगा। उसके बाद आप अपने घर का बनाया हुआ फीड अपने चूज़ों को दे सकते हो। और घर पर जो फीड बनाना है आपको वो मैं बता देता हूँ कैसे बनाना है। आपको मक्का ख़रीद लेनी है और बाजरा ख़रीद लेना है और उसको किसी चक्की पर पिसवा लेना है और उसके बाद आप अपने चूज़े को धीरे धीरे वो दे सकते हो और आपका चूज़ा अच्छी तरह से ग्रोथ भी करेगा। लेकिन अगर आप अपने घर का बनाया हुआ फीड पहले दिन से ही अपने चूज़ों को दोगे तो उससे आपका चिक्स ग्रोथ नहीं करेगा और उसमें डाइजेशन से रिलेटेड प्रॉब्लम आ सकती है, आपके चूज़े भी मर सकते हैं। तो शुरुआत में आप प्री स्टार्टर फीड खिलाइए जो मार्केट में मिलता है, एक बैग खरीद लीजिए, बस काफ़ी रहता है वो, दस से बारह दिन आपका चल जाएगा वो बहुत ही बढ़िया तरीके से, और आपका चिक्स ग्रोथ भी करेगा क्योंकि उसमें काफ़ी सारे विटामिन्स भी होते हैं और जो सप्लीमेंट्स रहते हैं वो भी उसमें ही रहते हैं। तो आपको ये प्री स्टार्टर फीड ज़रूर खिलाना है अपने मुर्गे को। और अभी जैसे गर्मियों का मौसम है तो इस मौसम में आप अपने मुर्गे को दाना कम दीजिए, लेकिन पानी की कमी ना होने दें अपने पोल्ट्री फार्म में। अगर आप ब्रॉयलर मुर्गे को पाल रहे हो तो उसमें भी आपको पानी का ख़ास तौर से ध्यान रखना है। आपको ज़्यादा से ज़्यादा पानी के बर्तन लगाने हैं अपने मुर्गों के लिए और उसमें ठंडा पानी देना है। जो ताज़ा पानी रहता है वो ही दें अपने मुर्गे को, क्योंकि ज़्यादातर पोल्ट्री फार्मर क्या करते हैं, वो अपने वाटर टैंक को छत पर रखवा देते हैं और वो पानी ज़्यादा गर्म हो जाता है। उसको गर्म पानी मिलेगा तो वो एक ही बार पानी पिएगा, दोबारा नहीं पिएगा। लेकिन अगर आप उसको ठंडा पानी दोगे तो वो गर्मी को कम करने के लिए उस पानी को बार बार पिएगा और उसमें पानी की कमी नहीं आएगी। क्योंकि अगर मुर्गे में पानी की कमी आती है तो उससे उसमें बीमारी भी आ सकती है, गाउट। ये स्पेशली पानी कम पीने की वजह से ही आती है, तो आपको इस बात का ज़रूर ध्यान रखना है।
और अगर आप अपने मुर्गे को फार्म के अंदर पाल रहे हो तो आपके फार्म में जिस साइड से धूप आती है उस तरफ आप गनी बैग का इस्तेमाल कर सकते हो। जो बोरे आते हैं वो आप लगा सकते हो, उससे फार्म के अंदर धूप नहीं आएगी लेकिन हवा आती रहेगी। तो आप ये इंतज़ाम ज़रूर करें। और अगर आप इसको अपने घर के आंगन में या बैकयार्ड पोल्ट्री के हिसाब से आप इसको पाल रहे हो तो आपको अपने मुर्गे को ज़्यादा देर धूप में नहीं रुकने देना। आप किसी ठंडी जगह पर उसको रखें जिससे गर्मी से होने वाली कोई भी बीमारी आपके मुर्गे में नहीं आएगी और उसके साथ साथ वो वेट भी अच्छी तरह से गेन करेगा। और इसके अलावा आप अपने मुर्गे को अपने घर की हरी सब्जियों के पत्ते और उसके साथ साथ एक और फीड आता है, वो आता है हाइड्रोफोनिक फीड। ये गेहूं के दानों से बनाया जाता है। तो इसके लिए भी मैं एक वीडियो आपको बना करके बता दूंगा कि कैसे इसको बनाया जाता है। और यूट्यूब पर काफ़ी सारी वीडियोज़ है इससे रिलेटेड भी कि ये हरा चारा कैसे बनाया जाता है और ये मुर्गियों को भी दिया जाता है। ये मुर्गियों के लिए भी फ़ायदेमंद रहता है, ख़ास तौर से गर्मियों के मौसम में। तो अगर आप हाइड्रोफोनिक फीड के बारे में भी जानना चाहते हो तो आप मुझे नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं, मैं आपको वीडियो बना करके जानकारी दे दूंगा। और इसके साथ साथ अभी आने वाले टाइम में मैं मुर्गियों की बीमारियों के ऊपर वीडियोस लाने वाला हूं, जिससे सभी पोल्ट्री फार्मर को मुर्गियों की बीमारियों के बारे में जानकारी हो जाएगी। और ये जानकारी होनी भी चाहिए सभी पोल्ट्री फार्मर को, क्योंकि जब वो murgi palan करते हैं, अगर आप उनको मुर्गियों की बीमारियों के बारे में ही जानकारी नहीं होगी तो उनके फार्म में ज़्यादा नुकसान हो सकता है। तो इसी वजह से मैं अभी वीडियोस में बीमारियों के बारे में फोकस करूंगा और आने वाले टाइम में मैं सभी बीमारियों के बारे में आपको जानकारी दूंगा। तो सबसे पहले आपको देख पा रहे होंगे कि ये देसी चिक्स हमने अपने पोल्ट्री फार्म में डाल रखे हैं, तो इनमें इतनी ज़्यादा बीमारियां नहीं आती, लेकिन ब्रॉयलर मुर्गे में काफ़ी ज़्यादा बीमारियां आती हैं। तो मैं ब्रॉयलर मुर्गे की बीमारियों के बारे में भी आपको जानकारी दूंगा और उससे आपको आइडिया हो जाएगा कि कौन-कौन सी बीमारियां मुर्गियों में आती हैं और कैसे आप उनका इलाज कर सकते हो और उनकी पहचान के बारे में मैं आपको बताऊंगा। तो इसीलिए हमारे चैनल को देखते रहिए और हमारे चैनल का आपको नाम ध्यान रखना है पोल्ट्री गुरुजी, और इस चैनल पर आपको murgi palan से रिलेटेड सभी जानकारी मिल जाएंगी। अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और साइड में घंटी का निशान है वो ज़रूर दबाएं। धन्यवाद।